पोस्टमार्टम पहले ही सफदरजंग अस्पताल में हो चुका था, इसीलिए साक्ष्यों से छेड़छाड़ के आरोप बिल्कुल गलत हैं। हलफनामे में यूपी सरकार ने कहा है कि कुछ राजनीतिक पार्टियों और मीडिया का एक हिस्सा हाथरस मामले को जातीय रंग देने में लगा है, लिहाजा सीबीआई जांच जारी रखने की इजाजत दी जाए। यूपी सरकार ने कहा कि झूठे नैरेटिव के पर्दाफाश के लिए कोर्ट सीबीआई जांच की निगरानी करे। यूपी सरकार की ओर से पेश सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कोर्ट को आश्वासन दिया कि पीड़िता के परिवार को पूरी सुरक्षा उपलब्ध कराई गई है।
हमने जो कहा है, हमने कोर्ट में जाके कह रहे हैं, वो भी सुप्रीम कोर्ट में, उच्चतम न्यायालय में जाके खड़े होके कहा है, एफिडेविट के माध्यम से कहा है कि आप सीबीआई मॉनिटर करें, हमें कोई आपत्ति नहीं है। अब इससे ज्यादा क्या हो सकता है एक सरकार की तरफ, क्या छुपाएगी? वो तो कह रहे हैं कि हमारे से आप ले लो, आप ही इंक्वायरी करो, आप ही मॉनिटर करो और सेंट्रल एजेंसी।
इलाज से बेहतर रोकथाम पर है। कुछ उपायों को बताते हुए आयुष मंत्रालय ने सलाह दी है कि दिन भर गर्म पानी पिएं, कम से कम 30 मिनट तक योग का अभ्यास करें, प्राणायाम और ध्यान लगाना बहुत महत्वपूर्ण है। भोजन पकाने के समय इसमें हल्दी, जीरा और धनिया जैसे मसालों का इस्तेमाल करने की भी सलाह दी गई है। साथ ही गर्म ताज़ा बना खाना ही खाएं।
आयुर्वेदा हमारा देश का प्राचीन ज्ञान है और हम सब जानते हैं कि ये शायद दुनिया में सबसे पुराना ज्ञान है। इसका उल्लेख हम सब जानते हैं कि वेदों में है और जैसा कि हम सब जानते हैं, तो कहते हैं कि अथर्ववेद का इसको ऑफशूट माना जा सकता है। अगर ये कहा जाए तो ये अतिशयोक्ति भी नहीं है।
इम्यूनिटी को मजबूत करने के लिए मंत्रालय ने सुबह एक चम्मच च्यवनप्राश खाने की सलाह दी है। जो डायबिटीज के रोगी हैं उन्हें बिना शुगर वाला च्यवनप्राश खाने की सलाह दी गई है। आयुष मंत्रालय ने अपनी गाइडलाइन में कहा है कि दिन में एक या दो बार हर्बल चाय पिएं या तुलसी, दालचीनी, काली मिर्च, सूखी अदरक और किशमिश का काढ़ा पीने और डेढ़ सौ मिलीलीटर गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी डालकर पीने की सलाह दी गई है। वहीं सुबह शाम अपने दोनों नथुनों में तिल या नारियल का तेल या घी लगाएं। सूखी खांसी के लिए दिन में एक बार पुदीने की ताज़ा पत्ती या अजवाइन के साथ भाप लेने के बारे में भी बताया गया है। तो वहीं खांसी या गले में खराश होने पर दिन में दो तीन बार प्राकृतिक शक्कर या शहद के साथ लौंग का पाउडर लेने की सलाह दी गई है।
एसिम्टोमेटिक कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव के लिए ये रिकमेंडेशन है गुडुची घनवटी, अगेन गुडुची हम जिसको गिलोय बोलते हैं, संशमनी वटी या गुडुची या गुडुची पिपली, इसको या आयुष 64 माइल्ड कोविड पॉजिटिव हो तो।